अस्सलाम वालेकुम, welcome to HSSDLP in secondary school digital learning platform. Welcome to another video of revision class eight. My name is Mohammad Hasan Khan. तो लास्ट टाइम हमने जो है वो नंबर सिस्टम का रिवीजन किया था और आज हम करने जा रहे हैं Stocks and shares का रिवीजन। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो आपके पास फर्स्ट क्वेश्चन है रिवीजन वर्क का, find a dividend received on 150 shares of rupees ten each if eight percent dividend is declared. बोलने आपने क्या फाइंड करना है, आपने फाइंड करना है डिविडेंड। क्या फाइंड करना है? डिविडेंड। ठीक है, आपने डिविडेंड रिसीव करा और डिविडेंड आपको पता है क्या होता है, शेयर वाला प्रॉफिट। मीन्स अपन ने किसी कंपनी में इन्वेस्टमेंट की हुई होती है, किसी कंपनी के शेयर्स खरीदे हुए होते हैं और उसके एवज जो हमें प्रॉफिट मिल रहा होता है वो कहलाती है हमारी डिविडेंड इनकम। तो हमने निकालनी है अपनी इनकम और उसका नाम है डिविडेंड, कि हमें कितना डिविडेंड मिल रहा है किसी कंपनी हमने शेयर की इन्वेस्टमेंट की। और हमारे पास कितने शेयर हैं, हमारे पास शेयर हैं 150। कितने शेयर हैं? 150 शेयर हैं और एक शेयर हमारा कितने का है, टेन रुपीज़ का। और कंपनी हमें जो डिविडेंड रेट दे रही है वो कितना है, 8%। तो याद रखिएगा, आप सबसे पहले डाटा बनाते हो, डाटा में गिवन और अनगिवन कंडीशंस को आप हाईलाइट कर देते हो। ठीक है, तो इसको वाइट से ही कर लेते हैं ज़रा और प्रोमिनेंट हो जाएगा। तो मैंने कहा कि आप जो है वो डाटा बनाओगे, सबसे पहले आप लिखोगे नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं आपके पास, आप लिखोगे यहाँ पे number, number of shares, number of shares कितना है आपके पास, नंबर ऑफ शेयर्स है आपके पास इक्वल्स टू रुपीज़ वन फिफ्टी। ठीक है, उसके बाद आप क्या बोलोगे, डिविडेंड रेट। क्या बोलोगे बेटा, डिविडेंड, डिविडेंड रेट। ठीक है, और डिविडेंड रेट कितना है आपके पास, डिविडेंड, डिविडेंड रेट है आपके पास 8%। कितना है, 8%। और उसके बाद जो है वो आपकी जो वैल्यू ऑफ ईच शेयर, इसे आप पार वैल्यू भी लिख सकते हो, तो आप पार वैल्यू भी लिख सकते हो चाहो तो, तो आप पार वैल्यू लिख दो यार, वैल्यू ऑफ ईच शेयर लिख दो। आपके पास कितना है, रुपीज़ टेन। तो देखिएगा आपके पास फाइंड ए डिविडेंड, आप देखिएगा उसके बाद फॉर्मूला कौन सा अप्लाई करोगे आप, तो आपके पास फॉर्मूला होगा यहाँ से डिविडेंड, डिविडेंड अर्न या रिसीव भी लिख सकते हो आप, is equal to number of shares multiply by value of each share multiply by dividend rate. ठीक है, तो ज़रा मेरी बात को गौर से समझिएगा कि आपसे सवाल में जब भी वो पूछ लें डिविडेंड रिसीव्ड बताइए, डिविडेंड, डिविडेंड रिसीव बताइए, number of share, number of share बताइए, या वैल्यू ऑफ ईच शेयर बताइए, या डिविडेंड रेट बताइए। इन चारों का जब भी आपसे पूछेंगे डिविडेंड रिसीव बताइए, या नंबर ऑफ शेयर बताइए, या वैल्यू ऑफ ईच शेयर बताइए, या डिविडेंड रेट बताइए, और आपको सवाल में नंबर ऑफ शेयर दिया हुआ होगा, वैल्यू ऑफ ईच शेयर दिया हुआ होगा और डिविडेंड रेट दिया हुआ होगा, तो आप जो है वो इसी फॉर्मूले को अप्लाई करोगे जो कि मैथमेटिशियन ने हमें बताया है। नंबर ऑफ शेयर की जगह पे आप नंबर ऑफ शेयर की वैल्यू को पुट करोगे, वो क्या है, 150। आप यहाँ लिख दोगे क्या पे बेटा, 150।
Multiply value of each share क्या है बेटा, इसको ज़रा चाहो तो ब्रैकेट कर देना, ठीक है, फॉर्मूले के अंदर ब्रैकेट है। तो वैल्यू ऑफ ईच शेयर क्या है, वैल्यू ऑफ ईच शेयर है टेन और डिविडेंड रेट कितना दिया हुआ है बेटा आपको, डिविडेंड रेट दिया हुआ है आपको एट डिवाइडेड बाय हंड्रेड, क्योंकि एट परसेंट है ना, तो परसेंट का जब निशान हटता है तो आपके पास क्या आ जाता है, हंड्रेड आ जाता है, ठीक है। तो आपका मैथ का बोर्ड मास का रूल होता है कि आप पहले ब्रैकेट को सॉल्व करते हो, आप लिखोगे यहाँ पे टेन और आप एट को हंड्रेड से क्या करोगे, डिवाइड। जब आप एट को हंड्रेड से डिवाइड करोगे तो आपके पास आंसर आएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट और ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट को आप टेन से क्या करोगे बेटा, मल्टीप्लाई। तो देखिएगा उसके बाद फिर आपने ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट को मल्टीप्लाई करवाया किससे, टेन से मल्टीप्लाई करवाया। तो टेन से मल्टीप्लाई करवाने के बाद जो आपके पास आंसर आया वो आंसर आया है ज़ीरो पॉइंट एट। क्या आंसर आया बेटा, देखो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट को आप पॉइंट ज़ीरो एट भी कह सकते हो, क्योंकि पॉइंट से पहले ज़ीरो की कोई वैल्यू नहीं है, तो आप पॉइंट ज़ीरो एट भी पढ़ सकते हो, चाहो तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट भी पढ़ लो। अच्छा, पॉइंट के बाद वैल्यूज़ को अलग अलग जो है वो पढ़ा जाता है। तो ज़रा देखो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो एट को आपने मल्टीप्लाई करवाया किससे, टेन से, तो आपके बाद आंसर आया ज़ीरो पॉइंट एट। क्या आंसर आया बेटा, ज़ीरो पॉइंट एट। और उसके बाद फिर आप वन फिफ्टी को किससे मल्टीप्लाई करवा दोगे, ज़ीरो पॉइंट एट से, तो आपके बाद आंसर आ जाएगा कितना, वन ट्वेंटी। कितना आ जाएगा, आप रुपीज़ का यूनिट लगाना नहीं भूलिएगा और यहाँ पे आप लिख दिएगा डिविडेंड रिसीव्ड, पूरा लिखिएगा, मैं डी आर लिख रहा हूँ क्योंकि मेरे पास स्पेस का थोड़ा प्रॉब्लम है, ठीक है, तो आप पूरा लिखिएगा। ये लाइन पता नहीं कहाँ जा रही थी, ठीक है, सही है, ठीक है। तो डिविडेंड रेट आपके पास, डिविडेंड रिसीव्ड कितना आया बेटा आपके पास, ये डिविडेंड रेट नहीं है, डिविडेंड रिसीव्ड है। क्या है मेरा बेटा, ये डिविडेंड रिसीव्ड है, तो इसको प्रॉपरली ज़रा देख लीजिएगा। डिविडेंड रिसीव्ड कितना है आपके पास, एक सौ बीस, ठीक है। चलें बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, how much money is required to purchase two fifty shares of rupees ten each at five premium, brokerage being one percent, ठीक है। तो ये आपसे कह रहे हैं कि आपको कितना सारा पैसा चाहिए होगा, टू फिफ्टी शेयर्स आपने ख़रीदने हैं और एक शेयर, एक जो आपके पास शेयर है आपको कितने का पड़ रहा है, एक शेयर की कॉस्ट टेन रुपीज़ की पड़ रही है, ठीक है। और उसके ऊपर प्रीमियम कितने का है, पाँच रुपये का। इसका मतलब प्रीमियम का मतलब होता है, देखें अबव पार, प्रीमियम का मतलब क्या होता है, अबव पार, और डिस्काउंट का मतलब क्या होता है, बिलो पार। डिस्काउंट का मतलब क्या होता है, बिलो पार। पार वैल्यू का मतलब होता है वैल्यू ऑफ ईच शेयर। जब वो प्रीमियम की बात करेगा इसका मतलब जो आपकी ईच शेयर की वैल्यू है उसमें आपने प्रीमियम की वैल्यू को ऐड करना है, क्योंकि प्रीमियम आपका दस का शेयर था, उसे पाँच रुपये का प्रीमियम लगा, तो शेयर कितने का सोल्ड हो रहा है मार्केट के अंदर, पंद्रह रुपये का। इसी तरीके से अगर डिस्काउंट होता तो आपके पास टेन रुपीज़ का शेयर था, नाइन परसेंट आपको डिस्काउंट मिला, तो आपको कितने का शेयर जो है वो अवेलेबल है, पाँच रुपये का, ठीक है। तो याद रखिएगा डिस्काउंट का मतलब लो पार और प्रीमियम का मतलब above par. Brokerage being one percent. आपको पता है ब्रोकर एक एजेंट होता है जो हमें शेयर दिलवाने के और शेयर बिकवाने के क्या लेता है, पैसे लेता है। तो जो हमें जो है जो शेयर ख़रीदने हैं हमें जो है जो शेयर ख़रीदने हैं वो कितने ख़रीदने हैं, 250। कितने ख़रीदने हैं बेटा, 250, ठीक है। उसके बाद हमारे पास एक शेयर कितने का मिल रहा है हमें, 10 रुपीज़ का। कितने का मिल रहा है, 10 रुपीज़ का। और जो है उस प्रीमियम कितने का लग रहा है, 5। कितने का लग रहा है, 5 रुपीज़ का। ब्रोकरेज कितना है आपका, 1%। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, आप डाटा के अंदर गिवन और अनगिवन वैल्यूज़ को लिख दोगे। तो आप यहाँ पे सबसे पहले क्या बनाओगे बेटा, डाटा, ठीक है। और डाटा के अंदर आपके पास क्या दिया हुआ है, आपको दिया हुआ है नंबर ऑफ शेयर, देखा ना, purchase required to purchase 250 share. तो 250 शेयर्स जो हैं वो आपके क्या हैं, नंबर ऑफ शेयर्स हैं। तो आपने यहाँ लिखा number of share is equals to 250, ठीक है। और उसके बाद आपने लिखा यहाँ पे वैल्यू ऑफ ई शेयर, आप पूरा लिखिएगा, ठीक है, वरना एक्सेप्टेबल नहीं होगा। मैं यहाँ लिख रहा हूँ क्योंकि टाइम का थोड़ा प्रॉब्लम है। रुपीज़ 10, उसके बाद प्रीमियम कितना है आपके पास, रुपीज़ 5, और ब्रोकरेज कितना है आपके पास, 1%, ठीक है। तो सबसे पहले आपने क्या बनाया, डेटा, और आपसे उन्होंने पूछा हुआ क्या है, how much money, कि कितने पैसे आपको चाहिए होंगे 250 शेयर ख़रीदने के लिए, जो कि जिस पे 10 रुपीज़ मार्केट में वैल्यू है और 5 रुपये उसके ऊपर क्या लग गया, प्रीमियम, ठीक है। और आपके पास जो ब्रोकर है जिसके थ्रू आप शेयर को ख़रीद रहे हो वो कितने पैसे ले रहा है अपने, 1%। कितने ले रहा है बेटा, 1%। तो आपको पता है ना कि आपके पास फॉर्मूला चेंज होता है, जब ब्रोकरेज आ जाता है सवाल के अंदर तो फॉर्मूला आप अलग वाला अप्लाई करते हो। इसमें आपसे डिविडेंड रिसीव नहीं पूछा हुआ, इसमें आपसे ये पूछा हुआ है कि आपको कितने पैसे चाहिए होंगे अगर आपको 250 शेयर ख़रीदने हैं और एक शेयर की वैल्यू कितनी है, 10 रुपये, और उस पर प्रीमियम कितने का लग गया, 5 रुपये, ठीक है। तो टोटल एक शेयर की कीमत कितनी हो गई, 15 रुपीज़। कितनी हो गई, 15 रुपये, ठीक है। 15 अजीब सा बन रहा है, यहाँ बना लेते हैं 15, सही है। तो चलिए ज़रा आगे बढ़ते हैं। तो देखो भाई हम इसको सॉल्व कैसे करेंगे। उसके बाद हमारे पास जो फॉर्मूला होगा, ठीक है, फॉर्मूला क्या होगा हमारा, ज़रा देखो, फॉर्मूला होगा हमारा, formula market price plus brokerage, market price plus brokerage. यहाँ पर तो हम अभी फाइंड करने जा रहे हैं, फॉर्मूले के बाद आप क्या लिख दोगे यहाँ पे, सॉल्यूशन, ठीक है। और यहाँ पर आप फाइंड करने क्या जा रहे हो, आपके पास मार्केट प्राइस कितना है शेयर का, मार्केट प्राइस है आपके पास 15, ठीक है। और यहाँ पे बोल रहे हैं ब्रोकरेज में निकाले, तो मार्केट प्राइस का 15 इसी का मतलब आप ये पूरा फॉर्मूला है एक तरीके से। मार्केट प्राइस आपने यहाँ पे लिखा 15 और ब्रोकरेज जो था वो 15 का 1% निकालना है, ठीक है। तो आप यहाँ पे 15 को, यहाँ पर प्लस नहीं आएगा, एक मिनट में तो ठीक कर लेता हूँ, यहाँ पे आएगा मल्टीप्लाई, ठीक है। तो आप भी ये गलती नहीं कीजिएगा, आपको समझाने के लिए ये गलती मैंने करी, तो ज़रा देखिए यहाँ आएगा मल्टीप्लाई। तो आप पहले ये निकाल रहे हो कि आपके पास पंद्रह रुपये का एक शेयर, मतलब एक शेयर की कीमत थी दस रुपये, उसके ऊपर प्रीमियम लगा पाँच रुपये, तो एक शेयर की कीमत कितनी हो गई, रुपीज़ फिफ्टीन। ठीक है, तो देखो जो ऊपर हमने बनाया था यहाँ पे, हाँ यहाँ पर एक शेयर की कीमत रुपीज़ वैल्यू ऑफ शेयर कितना था टेन, और उसके बाद प्रीमियम कितने का लगा फाइव, तो टोटल शेयर की कितनी कितनी वैल्यू हो गई थी हमारे पास फिफ्टीन। कितनी हो गई थी बेटा फिफ्टीन, और उस पर ब्रोकरेज कितना लगा था वन परसेंट। तो ज़रा देखो आगे यहाँ पे अब अब हमें ये पता करना है कि भाई हमें जो है ना वो ढाई सौ शेयर ख़रीदने हैं। ठीक है, एक शेयर की कीमत कितनी है पंद्रह, लेकिन ब्रोकरेज भी आ रहा है बीच में, जो ब्रोकर है वो कह रहा है भाई एक शेयर की कीमत पंद्रह है, लेकिन मैं जब आपको शेयर दिलवाऊंगा तो हर शेयर पे वन परसेंट मेरा होगा, वन परसेंट मेरा हो। तो हमें शेयर फिफ्टीन रुपीज़ का नहीं पड़ेगा, हमें शेयर फिफ्टीन से ज़्यादा का पड़ेगा। वो कितने का पड़ेगा वो हम ज़रा देखते हैं, वही फाइंड करना है हमने। ठीक है, तो ज़रा देखो, मैं पहले यहाँ से इसको इरेज कर दूँ, इलेक्ट्रॉनिक डस्टर। खैर, तो अब आप क्या करोगे, अब आप जो है वो फाइंड आउट करोगे दोबारा से। ये फिफ्टीन को आपने कुछ नहीं करना है, पहले आपने यहाँ पे फिफ्टीन का वन परसेंट निकालना है। ठीक है, जब आप वन को डिवाइड करोगे हंड्रेड से तो आंसर आएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन, और फिफ्टीन को जब आप ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन से मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर आएगा ज़ीरो पॉइंट वन फाइव। क्या आंसर आएगा ज़ीरो पॉइंट वन फाइव। तो देखिएगा आपने फिफ्टीन को प्लस करा ज़ीरो पॉइंट वन फाइव में, तो आपके पास आंसर आया है वन फाइव पॉइंट वन फाइव। अब ये जो वैल्यू आई है आपके पास, ये आई है, आप यहाँ लिख सकते हो price paid by price paid by each share, price paid by each share, ये जो वैल्यू आई है आपके पास। ठीक है, अभी तक आपने सवाल को सॉल्व नहीं किया, आपने बताना है कि टोटल अमाउंट कितने का पड़ेगा, आपने शेयर कितने ख़रीदने हैं टू फिफ्टी, कितने शेयर ख़रीदने हैं टू फिफ्टी, और आपने ये बताना है कि आपको टोटल जो अमाउंट है वो कितना देना होगा। अभी तो आपने ये निकाला है कि आपके पास जो आपका एक शेयर था, जो आपके पास एक शेयर था वो आपको पड़ रहा है फिफ्टीन पॉइंट वन फाइव रुपीज़ में। ठीक है, फिफ्टीन पॉइंट वन फाइव रुपीज़ में आपको एक शेयर पड़ रहा है। अब आपने ये निकालना है कि आपको टोटल शेयर कितने के पड़ेंगे। ठीक है, क्योंकि इसमें वन परसेंट ब्रोकरेज भी आ रहा था, दस का शेयर था, फिर उस पर फाइव रुपये प्रीमियम लगा तो फिफ्टीन का शेयर हो गया, और वन परसेंट ब्रोकरेज भी आ गया, ब्रोकर ने भी अपने पैसे लेने हैं हर एक शेयर के ऊपर, वो वन परसेंट उसका होगा। तो आपको एक्चुअल में जो शेयर पड़ा वो कितने का पड़ा, फिफ्टीन पॉइंट वन फाइव का। ठीक है, अब आप क्या करोगे, आप जो आपके पास कॉस्ट आई है एक शेयर की, उसको आप टोटल शेयर जितने आपने ख़रीदने थे नंबर ऑफ शेयर से क्या करवा दोगे, मल्टीप्लाई। क्या करवा दोगे, मल्टीप्लाई। जब आप 15.15 को मल्टीप्लाई करवाओगे 250 से, तो ज़रा देखो एक मिनट रुक जाओ, 15.15 को आप मल्टीप्लाई करवाओगे किससे, 250 से, तो आपके पास आंसर आएगा 3787.5। क्या आंसर आएगा बेटा आपके पास, ज़रा देख लेते हैं इसको क्रॉस क्लोज करके, ठीक है, 3787.5 रुपीज़ लगाना नहीं भूलिएगा, don't forget to write unit in the answer, वरना आपका पेपर में पॉइंट फाइव लेस हो जाएगा, ठीक है। तो जो रिवीजन में बातें मैं कह रहा हूँ उन बातों को गौर से समझ के अच्छे से आपने सुननी है और उस पर अमल करना है। आप यहाँ लिख सकते हो price paid by shares, price paid by shares purchased, price paid by share purchased, पूरा लिख लीजिएगा, ठीक है बेटा। और आपके पास जो आंसर आया वो कितना आया, 3787.5। अगर आपको इसकी जो वर्डिंग है और अच्छे से देखनी है और अच्छे से इसकी वर्डिंग लिखनी है कि यहाँ पर अगर प्रॉब्लम ऐसा तो मैंने समझा दिया, तो आपको इसकी जो वर्डिंग है वर्ड प्रॉब्लम की वो आपको मिलेगी एग्जाम्पल 7 में। किससे मिलेगी बेटा, एग्जाम्पल 7 में। अगर आप चाह रहे हो कि बुक से देख के ही मैं थोड़ी सी हेल्प लूँ तो आपको एग्जाम्पल 7 में ये जो क्वेश्चन है वो बिल्कुल इसी तरीके से सॉल्व हुआ हुआ है, बस वैल्यूज़ चेंज होंगी, ठीक है। तो अगर आपके पास आपसे पूछ लें सवाल में, आपसे कह दें कि भाई अगर आपको शेयर ख़रीदना है, उसमें ब्रोकरेज भी आ रहा है, उसमें जो है वो प्रीमियम भी आ रहा है और उसमें जो है वैल्यू ऑफ ईच शेयर भी दी हुई है, और आपसे कहा हुआ है कि आप टोटल अमाउंट बताइए कि टोटल अमाउंट कितने लगेगा, कितने भी शेयर आपको देते हैं, 250 देते हैं, 100 देते हैं, 20 देते हैं, तो आपने ये पूरा मेथड फॉलो करना है अगर आपने आंसर निकालना है, अमाउंट निकालना है, ठीक है। ये वाला मेथड जो यहाँ से हमने स्टार्ट किया था सवाल में, डाटा बनाया था, डाटा बना लिया, डाटा बनाने के बाद फिर हमने यहाँ पे फॉर्मूले को लिखा और फिर हमने यहाँ पे सॉल्यूशन कर ली, कैलकुलेशन कर ली, ठीक है। और कैलकुलेशन करने का तरीका मैंने आपको बता दिया। तो मूव ऑन करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो देखिएगा हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Salim own 5000 shares of Welcome Books with a market price of rupees hundred per share. बोले सलीम के पास 5000 शेयर्स हैं, वेलकम बुक्स एक कंपनी है उसके, और उसकी मार्केट प्राइस कितनी है, 100, मतलब एक शेयर जो है वो 100 रुपये का है और उसके पास टोटल शेयर कितने हैं, 5000। He sold his share through a broker, वो शेयर को बेचता है ब्रोकर के थ्रू। किसको बेचता है, ब्रोकर के थ्रू जो है वो शेयर को बेचता है, वो खुद नहीं जाता और आता मार्केट में, हो सकता है काम वाम मसरूफ़ हो वो। और जो ब्रोकर है वो 2% कमीशन चार्ज करता है। How much did Salim make through the sale, बोल रहे हैं सलीम जो है वो कितना कर पाता है सेल करके अपने शेयर्स को। आज एक तरीके से ये आपसे पूछ रहे हैं कि जब सलीम के पास 5000 शेयर्स हैं और एक शेयर जा रहा है 100 रुपये का, कितने का जा रहा है, 100 रुपये का, और उसमें जो ब्रोकर है वो अपना 2% हिस्सा रख रहा है। मतलब याद रखिएगा, मैंने आपको क्लास में पूरी कहानी सुनाई थी कि जब भी आप शेयर को परचेस करते हो तो आप ब्रोकर के पैसे को ऐड करवाते हो। क्या करवाते हो, ऐड। लेकिन जब आप शेयर को सेल करते हो तो आप ब्रोकर के पैसे को लेस करवा देते हो, ठीक है। ये वाली बात याद रखिएगा। जब शेयर को ख़रीदेंगे तो हम ऐड करवाएंगे ब्रोकरेज को, और जब हम शेयर को बेचेंगे तो लेस करवाएंगे ब्रोकरेज को, ठीक है। तो यहाँ पे आपने देखा कि सोल्ड का वर्ड लिखा हुआ आ रहा हो या सेल का वर्ड लिखा हुआ आ रहा हो, ठीक है, तो ये दोनों सूरत हाल में आप जो है वो ये वाला फॉर्मूला अप्लाई करोगे जो मैं अभी आपको बताने लगा हूँ। तो फॉर्मूला ज़रा देखिएगा, फॉर्मूला क्या है, जब आप शेयर को ख़रीदते हो तो मार्केट प्राइस के अंदर ब्रोकरेज को ऐड कर दिया जाता है। क्या कर दिया जाता है? ब्रोकरेज को ऐड। लेकिन यहाँ पे आप शेयर को सेल कर रहे हो तो मार्केट प्राइस के अंदर से ब्रोकरेज की वैल्यू को निकाल लिया जाता है, क्योंकि जब भी वो आपको ब्रोकरेज पैसे देगा तो वो अपने पैसे निकाल कर ही देगा। जब शेयर ख़रीदते हैं तो वैल्यू को ऐड करवाते हैं और जब शेयर को बेचते हैं तो वैल्यू को लेस करवाते हैं। ये पूरा कॉन्सेप्ट कि सर क्यों करवाते हैं मैं आपको क्लास में कहानी सुना चुका हूँ मुख्तलिफ एग्जाम्पल्स के साथ, मुझे उम्मीद है आपको याद होगी, ठीक है। तो अगर आप पेपर में भूल जाओ तो आपने याद रखना है कि जब आप शेयर को ख़रीदोगे तो आप मार्केट प्राइस में ब्रोकरेज को ऐड करवाओगे और जब आप शेयर को बेचोगे तो आप मार्केट प्राइस में ब्रोकरेज को क्या करवाओगे, लेस, ठीक है। तो हम अब इसका डाटा बनाते हैं। हम क्या बनाते हैं बेटा, इसका डाटा, ठीक है। तो डाटा में क्या है, डाटा में जो आपके पास वैल्यू होती है ज़रा उन्हें देख लें। डाटा में आपके पास नंबर ऑफ शेयर कितने हैं, आपने यहाँ लिखा नंबर, नंबर ऑफ शेयर, ठीक है, कितना है, 5000। उसके बाद आपके पास जो ब्रोकरेज है या वैल्यू ऑफ ईच शेयर भी आप लिख सकते हो, तो आप यहाँ लिख दिएगा, पूरा लिखिएगा वैल्यू ऑफ ईच शेयर। मैं थोड़ा शॉर्ट लिख रहा हूँ। वैल्यू ऑफ ईच शेयर कितना है, 100, क्योंकि ये पैसों में बात हो रही है तो इसमें मैं यहाँ पे रुपीस लगा सकता हूँ। और जो आपको ब्रोकरेज दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है बेटा, जो आपको ब्रोकरेज दिया हुआ है वो कितना दिया हुआ है, 2%। कितना दिया हुआ है। तो हमने यहाँ पर डाटा को क्रिएट कर लिया। अब हम जो है वो फॉर्मूला को अप्लाई करेंगे और फिर हम क्वेश्चन को क्या कर लेंगे, सॉल्व, ठीक है। तो देखो अब हम फॉर्मूले की तरफ बढ़ते हैं। तो फॉर्मूला है आपका, फॉर्मूला मैंने आपको बताया कि आप फॉर्मूला क्या लिखोगे, आप फॉर्मूला लिखोगे मार्केट प्राइस माइनस ब्रोकरेज, ठीक है। और उसके बाद फिर आप क्या लिखोगे, सॉल्यूशन। अब आपकी मार्केट प्राइस कितनी थी शेयर की, मार्केट प्राइस थी 100, कितनी थी, 100, और आप उसका ब्रोकरेज निकालोगे 100 रुपीज़ का, इसलिए 100 को मैंने दोबारा से लिखा क्योंकि मुझे 100 रुपीज़ का 2% निकालना है। तो 100 को देखते हुए मैंने मार्केट प्राइस बता दी कि भाई 100 है, और उसके बाद 100 रुपीज़ का ही मैं 2% निकालना हूँ, तो इसलिए मैं यहाँ पे सेपरेटली दिखा रहा हूँ 100 मल्टीप्लाई बाय 2 डिवाइडेड बाय 100, ठीक है।
तो मैंने यहाँ लिखा हंड्रेड माइनस, अब देखो हंड्रेड से हंड्रेड क्या हो जाएगा कैंसिल, तो यहाँ पे सिर्फ क्या बच गया टू, क्या बच गया, इस माइनस की साइन से टू को ओपन कर लो, माइनस प्लस क्या होता है माइनस, चाहो तो यहाँ ब्रैकेट नहीं लगाओ, डायरेक्ट ये वाला स्टेप भी आप लिख सकते हो। अब आप हंड्रेड में से टू निकालोगे तो आपके पास कितना आ जाएगा नाइन्टी एट रुपीज़, कितना आ जाएगा नाइन्टी एट। मतलब पता ये चला कि सौ रुपये का शेयर मार्केट में था, लेकिन ब्रोकरेज के ब्रोकर के पैसे निकालने के बाद आपका एक शेयर कितने का बिक रहा है नाइन्टी एट का, कितने का बिक रहा है नाइन्टी एट का। अभी आपके पास टोटल कॉस्ट नहीं आई, आपके सवाल में आपसे कहा हुआ है कि आपने टोटल कॉस्ट फाइंड करनी है जब आप पाँच हज़ार शेयर अपने बेच दोगे और एक शेयर आपको कितने का पड़ रहा है नाइन्टी एट का, तो आपके पास टोटल कितने पैसे आएंगे। अभी हमने सिर्फ एक शेयर के पैसे निकाले हैं, ठीक है, एक शेयर की कॉस्ट निकाली है। अब हम निकालेंगे टोटल कॉस्ट। क्या निकालेंगे बेटा, टोटल कॉस्ट। तो देखो यहाँ पर आप, मुझे पता है आप लिख सकते हो, यहाँ पे क्या लिखोगे आप, प्राइस पेड या price earn on each share, price earn on each share आप लिख सकते हो कि आप एक शेयर पे कितने प्राइस को अर्न कर रहे हो, रुपीज़ नाइन्टी एट, मतलब एक शेयर पे कितने कमा पा रहे हो नाइन्टी एट रुपीज़। एक शेयर कितने का जा रहा है मार्केट में नाइन्टी एट। अब आप उसके बाद देखो आप यहाँ पे क्या करोगे, आप यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ शेयर से, नंबर ऑफ शेयर कितने थे पाँच हज़ार multiply by ninety eight, multiply by ninety eight, number of share से आप नाइन्टी एट को क्या करवाओगे मल्टीप्लाई, तो आपके पास वैल्यू आएगी फोर लाख नाइन्टी थाउजेंड। कितनी आएगी फोर लाख नाइन्टी थाउजेंड, चार लाख नब्बे हज़ार रुपये। अब आप यहाँ लिख सकते हो चाहो तो price earn on share sold, क्या लिख सकते हो बेटा, price earn on shares sold. जो प्राइस आपके पास आई है, जो आपने कमाई है टोटल शेयर को बेच के, जो कि पाँच हज़ार शेयर थे आपके पास, वो कितनी आई है आपके पास फोर लाख नाइन्टी थाउजेंड, ठीक है। आपके पास, आपको मैं दोबारा से ज़रा इसको बता दूं, अगर नंबर ऑफ़ शेयर कितने थे फाइव थाउजेंड रुपीज़, ठीक है। वैल्यू ऑफ ईच शेयर कितना था, यहाँ से देखा पर शेयर लिखा हुआ था, पार वैल्यू लिखा हुआ आ जाए, पर शेयर लिखा हुआ आ जाए, वैल्यू ऑफ ईच शेयर लिखा हुआ आ जाए, तो आप बोलोगे वैल्यू ऑफ ईच शेयर होता है हमारा कितना था हंड्रेड। हमने वैल्यू ऑफ ईच शेयर लिख सकते हैं, चाहे तो हम यहाँ पे पार वैल्यू भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो वैल्यू ऑफ ईच शेयर लिख सकते हैं और चाहे तो हम यहाँ पे पार वैल्यू भी लिख सकते हैं। तो हमारे पास कितना था हंड्रेड। ब्रोकरेज कितना था हमारे पास टू परसेंट, और हमें फाइंड क्या करना था, हमें फाइंड करना था price earn on sale of five thousand share. आप चाहो तो यहाँ लिख भी सकते हो डाटा के अंदर अपने, ठीक है, नहीं भी लिखोगे तो गलत नहीं होगा, लेकिन आप चाहो तो यहाँ लिख सकते हो price, price earn on sale of five thousand shares. ये आपका डाटा बन रहा है अभी, ठीक है ना, मतलब बन चुका है। मैं दोबारा से इसमें ऐड कर रहा हूँ एक पॉइंट कि आपने कितने पैसे कमाए जब पाँच हज़ार शेयर को बेचा। पाँच हज़ार शेयर को बेच के सेल करके आपने कितने कितने पैसे अर्न किए, कमाए। अर्न का मतलब होता है कमाना, ठीक है। तो आपने यहाँ पे मार्केट प्राइस माइनस ब्रोकरेज का फॉर्मूला अप्लाई करा है, क्योंकि आप शेयर को बेच रहे थे इसलिए ब्रोकरेज की जो फ़ी होगी वो लेस हो जाएगी, उसके बाद निकल के ही उसकी फ़ी को माइनस करके ही आपको पैसे मिलेंगे। तो मार्केट प्राइस कितना था, हंड्रेड, और हंड्रेड का ही टू परसेंट निकालना था, तो इसलिए मैंने यहाँ पर क्या करा, हंड्रेड को मल्टीप्लाई बाय टू करा और डिवाइड बाय क्या करा, हंड्रेड। परसेंटेज की अब साइन हटा तो क्या आया, हंड्रेड। हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल हो गया, क्या बचा आपके पास, टू। अब मैंने आपको कहा आप डायरेक्टली चाहो तो ये वाला स्टेप भी लिख सकते हो। आपने माइनस प्लस किया, माइनस हो गया, हंड्रेड में से आपने टू को निकाला, कितना आया आपके पास, नाइन्टी एट। ये आपके पास सिंगल कॉस्ट, एक शेयर की कीमत आ गई नाइन्टी एट। उसके बाद आपने टोटल शेयर बेचने कितने थे, ये नंबर ऑफ शेयर थे आपके सवाल में गिवन थे पाँच हज़ार, और आपने उसको मल्टीप्लाई करवा दिया वैल्यू ऑफ ईच शेयर से, कौन सी वाली जो कि आपने निकाली थी ब्रोकर के प्राइस को लेस करवाने के बाद। तो आपके पाँच हज़ार शेयर में से आपने ख़रीदे वाले सौ के, सौ की मार्केट थी, मार्केट में वो सौ का बिक रहा था, लेकिन वो शेयर ब्रोकर को देने के बाद, क्योंकि आपने ब्रोकर के थ्रू बेचे ना, ब्रोकर के थ्रू सेल किया है शेयर्स को, तो ब्रोकर को देने के बाद आपके पास एक शेयर कितने का पड़ा था, नाइन्टी एट का। इसलिए आपने टोटल नंबर ऑफ शेयर्स से नाइन्टी एट को क्या करवाया, मल्टीप्लाई, तो आपके पास कितनी रकम आएगी, फोर लाख नाइन्टी थाउजेंड, चार लाख नब्बे हज़ार रुपये। इस तरह से हमारा ये क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया।
तो देखिएगा ज़रा, हमने जो है इस वीडियो के अंदर क्या सीखा, हमने सीखा क्वेश्चन नंबर फोर किया है हमने बेटा, ठीक है, और हमने क्वेश्चन नंबर सिक्स किया है, और हमने एग्जाम्पल और हमने एग्जाम्पल की है एट, ठीक है। बाकी रिमेनिंग जो है वो आपके शायद दो क्वेश्चन ही होंगे जो कि रिवीजन वर्क में आपको पता है लिखा हुआ है मैं, मैंने आप लोगों को, तो आपने वो क्वेश्चंस करने हैं ख़ुद से, ठीक है, और उन्हें फुल स्केप पेपर्स के अंदर लिख कर सॉल्व करके सबमिट करवाना है अच्छे से। अभी और टॉपिक्स मैं आपको दूंगा इंशाल्लाह बहुत जल्द, तो उन सबको एक साथ करके आपने फुल इसके पेपर्स के अंदर लिखना है, प्रैक्टिस करनी है अच्छे तरीके से, बार बार प्रैक्टिस करनी है और उसे सबमिट करवाना है। तो आपका जो असाइनमेंट है आज का वो क्या है, जो आपको लास्ट टाइम तो वह नंबर सिस्टम के पहले क्वेश्चंस कंप्लीट करने होंगे, ठीक है, और क्वेश्चन नंबर फोर को, सिक्स को और एग्जाम्पल एट को, और जो रिमेनिंग क्वेश्चन है रिवीजन वर्क के, उन्हें फुल इसके पेपर्स में करना होगा। तो आपका नंबर सिस्टम भी कंप्लीट हो गया और आज Stocks and shares भी कंप्लीट हो गया, ठीक है। तो आपने याद से इसको काम को करना है और मुझे चेक करवाना है। तब तक के लिए ना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।